हेलो दोस्तों वेलकम तो और चैनल दाएंट इंट इंस्टा काईज आज इसमें बात करने वाला हूं रियल में टेक लाइफ वाच आर हंड्रेड वर्सेस नॉइस कलर फिट वीजन टू स्मार्वाज के बारे बहुत इन दोनों स्मार्वाज के पुल केंपरिजन करने वाल है और देखेंगे कि आपके लिए कौन से स्मार्वाज सबसे जाधा बेश्ट होती क्योंकि ये दोनों ही वाच आज लांच होने वाली है तो देखेंगे कि आपके लिए कौन से स्मार्वाज सबसे जाधा बेश्ट होने गर किई गूंकर मैं रोजना ऐसे विडियो को चार्ट करते हैं सबसे पहले बात करें इन दोनों समाइडस के बीट और दीजाइन के बारे बारे बीबुटि और डिखुण जो ayam यह मिलने वाला सहतंगा लारी सब्सक्रेंड जह आगे और वहीं पर ब्लाइब के के बारे में बात करें तो यह आपको अलुमूनियम एलॉय की बाड़ी मिलने वाली यानि कि मेटल फ्रेम केसिंग जो है दिया गया जब कि महीं बात करें नॉइस कलर फिट वीजन टू इसमार्वास के बिल्ट क्वाल्टी और डिजाइन के बारे में तो इन दोनों इसमार्व देखने को मिल लियागा तो आपको कौन सी डिजाइन पसन है सर्कुलर या रेक्टेंगुलर आप नीची कमेंट बॉक्स में ज़रूर बात करें इन दोनों स्मार्वाच के स्पेस्पिकेशन के बारे में तो रियल में टेक लाइफ वाच आर हंडे में आपको 1.32 इंच के ट का सपोर्ट जो है दिया गया और इस स्मार्वाच में आपको 368 इंटु 448 का पिक्सन इलो सम का सपोर्ट जो है दिया गया Just साथी साथ में इसमें भी आपको multiple watch faces का support जो है देखने को मिल जाएगा अब यहां पे देखा जाए कि आपके लिए कौन से smartwatch के display सबसे ज़्यादा बेस्ट होने वाली तो वह है noise color fit vision 2 क्योंकि इसमें आपको एमरेट डिस्प्ले मिल रहा है साथे साथ में always on display का support जो है दिया गए और इसका pixel illusion भी बहुत ही अच्छा खासा दिया गए और 600 निर्ट का प्रेटनेस का भी support मिल रहा है तो भेंगे noise color fit vision 2 smartwatch आपके लिए काफी ज़्यादा बेस्ट भूड़ी है अब friends बात करें कि इन दोनों smartwatch के main differences के बारे में स्पोर्ट दिया गया है और यहां पर noise color fit vision 2 smartwatch में आपको body temperature measurement का support जो है दिया गया है अब friends बात करें इन दोनों smartwatch के sports mode को लेकर तो sports mode में आपको difference मिल सके है या न दोनों smartwatch बात करें इन दोनों smartwatch के water resistance के बारे में तो water resistance में आपको difference नहीं मिलने वाला इन दोनों smartwatch में आपको IP68 rated water resistance का support जो है दिया गया battery backup को देखा जाए तो battery backup में भी आपको difference नहीं मिलेगा noise color fit vision 2 smartwatch में आपको 7D का normal backup दिया गये और AOD यानि कि always on display को use करते हो तो यहां पे आपको 2 दिन का backup मिल जाएगा और stand by backup जो है आपको 25 दिन का दिया गया जबकि में पर Realme, Tech, Life, Watch आर हिंडेट में भी आपको 7D का normal backup दिया गये साथ ही साथ में camera को control कर लोगे और music को भी control कर लोगे यह कुछ specification रहा इसी noise color fit vision 2 smartwatch और यहां पे Realme Tech Life Watch आर हंडेट का आप यहां पे price segment को discuss किया जाए तो noise color fit vision 2 smartwatch की current price होने वाली है 2999 विर्पे और flip card पे अगर आप इसको search करोगे तो यह आपको 6999 विर्पे दे रहा पर्चेस करोगी तो यह आपको 3000 रुपे में ही मिल जाएगा जबकि वहीं पर Realme Tech Life Watch आर हंडेट की price अभी confirm नहीं हुई है लेकिन यह भी around आपको 2000-3000 रुपे के बीच में ही मिल जाएगा इससे जादा नहीं मिलने वाला अगर इससे जादा जाता है तो इसका price वर्थ नहीं होगा इन दोनों smart watch में अब देखा जाए कि आपके लिए कौन से smart watch सबसे जादा best होने वाली है तो इन दोनों में आपको बहुत ही जादा difference जो है देखने को मिल जाएगा अगर आप अच्छी display quality चाहते हो तो आप noise color fit vision 2 को prefer कर सकते हो लेकिन आप अगर bluetooth corning चाहते हो और थोड़ी इन दोनों smart watch में आपको बहुत ही अलग अलग difference है जो है देखने को मिल जाएगे डिजाइन से लेके body quality तक का तो यह बहुत ही जादा difference जो है देखने को मिल जाएगा तो आपको कौन सा पसंद आता है design और built quality साथे साथ में feature क्या चाहिए यह आपके उपर है और जो भी आप आपके मन में सवाल या queries है आप नीचे comment box में पूछ सकते तो पस यही थी पूरी वीडियो इनी दो smart watch के बारे में उमीद है आपको वीडियो काथी ज़्यादा पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार दिन सेट करो चैनल को सब्सक्राइब करके ब वीडियो कर को तो बारे में उनी खंथार को सब्सक्राइब कर 10AKE अर भीडियो और येख वीड़ कर दो पको